नमस्ते, आज की वीडियो में हम blouse के लिए बहुत ही सुंदर latkan का डिज़ाइन बनाएंगे। तो यहाँ पर चार इंच लेंथ और विड्थ में स्क्वायर शेप में दो पीस हमें कट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर तीन इंच लेंथ और विड्थ में स्क्वायर शेप में और दो पीस हमें कट कर लेना है। इस तरह का पाँच इंच लेंथ और सवा इंच विड्थ में हमें एक पीस कट कर लेना है। तो यहाँ पे जो हमारा बड़ा स्क्वायर पीस का पैटर्न है उसे हमें इस तरह ट्रायंगल शेप में फोल्ड करना है। अब डोरी में हमें इस तरह सेट करते हुए एक दाब की लॉक स्टिच देनी है। यहाँ पे हम एक्स्ट्रा क्रॉस फैब्रिक को कट करेंगे। अब इस तरह पीस के पैटर्न को हमें सीधा कर लेना है। यहाँ पर हमें दूसरे स्क्वायर पीस को इसी तरह ट्रायंगल शेप में फोल्ड करके डोरी में इस तरह से सेट करके पीस फोल्ड करके स्टिच देनी है। यहाँ पर हमारी पैटर्न को स्टिच लग चुकी है। अब हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है और पैटर्न को इस तरह से सीधा कर लेना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें दूसरे तीन इंच लेंथ और विड्थ में कट किए गए पीस को लेना है पैटर्न बनाने के लिए। तो देखिए इस तरह के स्क्वायर पीस को ट्रायंगल शेप में दो बार हमें फोल्ड करना है। अब हमें इसे एक दाब की स्टिच देनी है। ऐसे ही हमें दूसरे पीस को भी स्टिच करना है। सुई से इस तरह हमें ट्रायंगल पैटर्न को सिलाई देकर चुन्नटे लाना है और इस तरह हमें दोनों ट्रायंगल पीस के पेटल्स बनाना है। यहाँ पर हमें अब जो रेक्टेंगल शेप में पीस कट किया है उसे इस तरह चारों तरफ से फोल्ड देते हुए स्टिच देनी है। अब इस पैटर्न का सेंटर लेते हुए हमें इस पैटर्न को कट करना है। अब हमने जो डोरी बनाई है उसे पैटर्न के ऊपर सेंटर में इस तरह सेट करें और डोरी के ऊपर दूसरे पैटर्न को रखकर हमें इस तरह सिलाई देनी है।
यहाँ पर हमारी स्टिच हो चुकी है। अब हमें पैटर्न को सीधा इस तरह करके पैटर्न के कॉर्नर को लॉक स्टिच देनी है। अब जो हमने पेटल्स बनाए हैं उसे हमें बीच में इस तरह से पैटर्न में अंदर की तरफ रखते हुए ऊपर से हमें पैटर्न को स्टिच देनी है। पैटर्न को दोनों तरफ से फिनिशिंग के साथ स्टिच देते हुए हमें इस लटकन को कंप्लीट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें और ऐसे ही नए वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।